गाजा के राफा शहर में इसराइली सेना पूरी तरहा से घुश चुकी है और आप IDF के टैंक और अन्य से निवाहन राफा की गलियों की खाक चान रहे हैं वो भी इस उम्मीद से कि वो राफा में हमास का सूपड़ा साफ कर देंगे लेकिन हकीकत में ऐसा होता वाद दिख नहीं रहा क्योंकि गाजा के अन्य हिस्सों के मुकाबले इसराइली फौज के लिए राफा के किले को भेद पाना बेहद ही मुश्किल है यहां पर हर कदम पर हमास के लड़ा के घात लगा कर इसराइली सैनिकों का इंतजार कर रहे हैं और जैसे ही आईडियाफ के टैंक और अन्य सैन नेवाहन वहां से गुजरते हैं उन पर ताबर तोड रौकिटों की बर साथ हो जाती है हमास ने राफा में अभी तक इसराइली सैना के कई मेरकावा टैंक्स को मिट्टी में मिला दिया है लेकिन अब गाजा में हमास के लड़ाकों ने वोकर दिखाया है जिसके बारे में इसराइली सैना ने कभी सोचा भी नहीं होगा जी हाँ पूर्वी जबालिया में हमास की सेन निशाखा अलकासिम ब्रिगेड ने इसराइली सेना के अपाचे हलिकॉप्टर पर S.A.7 एंटी एयर मिसाइल दागी है अलकासिम ब्रिगेड ने इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें अलकासिम के लड़ाके अपाचे हलिकॉप्टर पर पहले तो घात लगाते हैं और फिर उसके उपर मिसाइल फायर कर देते हैं और इस हमले के अलावा अलकासिम के लड़ाकों ने रफा क्रॉसिंग के पास और जबालिया कैम्प में इसराइली सैनिकों पर एक स्नाइपर ऑपरेशन किया है जिसका बाकाइदा वीडियो भी जारी किया गया है इस वीडियो में दिख रहा है कि पहले अलकासिम के लड़ाके दूर खड़े इसराइली सैनिकों को राडार पर लेते हैं और फिर उसके बाद स्नाइपर राइफल से फायर कर देते हैं जिसके बाद आईडिया कैम्प में आईडियाफ के मेरकावा टैंक को उड़ाने का दावा किया है अलकासिम का कहना है कि उसने एंटी आर्मा डिवाइस और स्टिकी विसफोटक डिवाइस से इन टैंकों को उड़ा दिया है और इस ऑपरेशन में उसकी मदद अलकुस ब्रिगेट ने भी की है अलकासिम ने इस इस हमले का जो वीडियो जारी किया है उसमें हमास का एक लड़ाका कई रॉकेट्स को विस्फोटक डिवाइस के साथ जोडता हुआ नजर आ रहा है और इसके बाद ये विस्फोटक अपने आप फायर होने लगते हैं इन सभी हमलों के बीच अलकासिम ब्रिगेट का कहना है कि उसके लड़ाके अल-अजर्मा स्ट्रीट में आईडियेफ के जवानों और सैन्ने वाहनों पर आर पीजी से हमला करने में काम्याब रहे हैं ये हमले जवालिया कैम्प में हुए हैं इसके अलावा पूर्वी जवालिया कैम्प में इसराइली सैनिको के एक जमावडे पर सिक्स्टी कैलिबर मोटर गोले दागे हैं और इस हमले के साथ ही अलस्का मार्टर ब्रिगेट के लड़ाकों ने पूर्वी रफा में इसराइली सैनिकों के उपर बम और हैवी कैलिबर गोलों से हमला किया है हमास ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें हमास के कुछ लड़ाके हर्याली में छिपकर लाउंचर में रॉकेट भर कर दना दंदाग रहे हैं इसके अलावा हमास ने एक और वीडियो जारी किया है जिसमें हमास के लड़ाके एक खंडर पड़े घर में छिपकर सामने के बिल्डिंग में एक इसराइली सैनिक पर स्नाइपर ऑपरेशन करते है हमास के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे अलकासिम का लड़ाका पहले तो जंगले की एट को तोड़ता है और उसके बाद वो वही पर अपनी स्नाइपर राइफल रख कर सामने की बिल्डिंग में मौजूद इसराइली सैनिक पर फायर कर देता है इसके बाद बिल्डिंग के बाहर आईडियेफ के कुछ जवान छिपने के लिए भागते हुए नजर आते हैं